नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals tech news में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि आप एक स्ट्रीट वेंडर का सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं, जो एक आपने देखा होगा कि किसी भी रोड में, चौराहे में एक दुकान लगा के सब्जी बेच रहे हो या ठेलिया में या किसी भी चीज़ में सब्जी बेच रहे हैं, कोई भी चीज़ बेच रहे हो, कपड़ा बेच रहे हो या दुकान के किसी भी रोड के किनारे में दुकान लगा रहे हैं, तो वो लोग अपना एक स्ट्रीट वेंडर का सर्टिफिकेट यदि उन्होंने अप्लाई किया है तो उसे डाउनलोड करने का एकदम सिंपल तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे किस तरह से वो अपना ये सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल है यदि तो मोबाइल पर, यदि आप कंप्यूटर या लैपटॉप पर जिस पर भी डाउनलोड करना चाह रहे हैं उस पर आपको ये गूगल ओपन कर लेना है। ये देखिए इस तरह की एक सर्च बार आपको मोबाइल पर भी दिखाई देती है, या नहीं दिखाती तो गूगल ओपन करेंगे तो आपको ऐसा दिखाई देगा ऊपर की तरफ में, वहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पर आपको लिखना है कामगार, ये देखिए इस तरह से कामगार सेतु, SETU, ये कामगार सेतु जब आप लिख लेंगे, कामगार सेतु लिखने के बाद आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए वेबसाइट तो आपके सामने ये आएंगी, लेकिन इसमें भी दो वेबसाइट है, एक है कामगार सेतु में एक ग्रामीण के लिए है और एक है शहरी के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए ग्रामीण कामगार सेतु। यदि आप गांव में रह रहे हैं और गांव से आपने अप्लाई किया है तो आप ग्रामीण कामगार सेतु की वेबसाइट पे जाएंगे। वही चीज़ यदि आप शहरी में रह रहे हैं तो आपको शहरी कामगार सेतु की वेबसाइट पे जाना है। तो अभी आज हम ग्रामीण पर ना बताते हुए हम आपको शहरी के लिए बता रहे हैं। तो आपको क्या करना है, शहरी कामगार सेतु इस वेबसाइट पर जाना है। यदि आप ग्रामीण पर भी जाएंगे तो ग्रामीण पर भी आपको ऐसा ही इंटरफेस दिखाई देगा, इसी तरह से आपको वेबसाइट दिखाई देगी। जैसे यहाँ शहरी लिखा है वहाँ ग्रामीण लिखा रहेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर यदि आपने सर्टिफिकेट बना चुका है, पहले अप्लाई कर दिया है और आपका सर्टिफिकेट आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पंजीकरण करें इस पर नहीं जाना है, आपको अपडेट करें वाले ऑप्शंस पर जाना है। तो आप यदि आप नया अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए, यदि आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं सर्टिफिकेट के लिए तो वो पंजीकरण करें में करेंगे आप। यदि आप सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपडेट करें पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा, आवेदन को अपडेट करें दिखाई देगा। तो यहाँ आप आवेदन अपडेट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट निकालना है। आप इसको बिल्कुल ये मत सोचिएगा कि हम आपको सर्टिफिकेट की जगह आवेदन अपडेट करना सिखा रहे हैं, हम आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का तरीका बता रहे हैं। तो इसके लिए देखिए अब यहाँ पर आपको ये जो मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा है, जो नंबर आपने रजिस्ट्रेशन के समय दिया था दिया था अपना मोबाइल नंबर, वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए क्योंकि उस पर एक ओटीपी आएगा, इसलिए वही मोबाइल नंबर यदि है आपके पास तभी आप ये सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे, अन्यथा बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम एक मोबाइल नंबर लिख लेते हैं और आपको डाउनलोड करके भी दिखाते हैं। यहाँ पर एक मोबाइल नंबर लिखेंगे, ये देखिए हमने एक मोबाइल नंबर लिख लिया। इसके बाद देखिए ये जो कैप्चा कोड दिखाई देता है आपको, इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो चलिए हम कैप्चा कोड भी फिल कर लेते हैं। जैसा दिखा रहा सेम वही कैप्चा कोड फिल करेंगे, गलत बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि गलत करेंगे तो दोबारा फिर से फिल करना पड़ेगा आपको सारी डिटेल। चलिए ये कैप्चा कोड हमने फिल कर लिया। अब देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है ओटीपी प्राप्त करें। तो ये जो नंबर है इस पर एक ओटीपी जाएगा। यदि आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ओटीपी प्राप्त करें पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिखाई देगा आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा गया है, जिसको प्रविष्ट करें। तो यहाँ पर आपको ओके करना है और अब यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर ओटीपी नंबर आपको फिल कर देना है। तो चलिए हम ओटीपी नंबर फिल कर लेते हैं। अब जब आप ओटीपी फिल कर लेंगे आपको यहाँ पर सबमिट करें इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करें बटन पर क्लिक करेंगे, अब देखिए अब आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट लिस्ट ये दिखाई देगी। यहाँ पे आपको बेनिफिशियरी मतलब आपका नाम, यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन जब आपने किया था वो डेट दिखाई देगी, आपकी कैटेगरी किस कैटेगरी में आपने रजिस्ट्रेशन किया है, उसके बाद आपका यहाँ पर किसके लिए किया आपने, फूड, आप फूड बेच रहे हैं, कपड़ा बेच रहे हैं, जो भी आप बेच रहे हैं वो सामान का कैटेगरी आपको यहाँ दिखाई देगा। यहाँ पे आपकी फैमिली आईडी जो समग्र आईडी होता है वो दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका फ़ोटो दिखाई देगा। यहाँ पर आपको वेरीफाई स्टेटस में दिखाई देगा, रिकमेंडेड फॉर वेरीफाई ओके दिखाई देगा, मतलब आपका यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है, सर्टिफिकेट बन चुका है। यहाँ पर अप्रूवल स्टेटस आपका अप्रूव्ड दिखाई देगा यदि आपका सर्टिफिकेट बन चुका है तब। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको आईडी कार्ड का स्टेट स्टेटस दिखाई देगा और यहाँ पर सर्टिफिकेट। तो ये जो सर्टिफिकेट सिग्नेचर स्टेटस है, यहाँ पर नीचे आपको जो डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ब्लू कलर से, देखिए इसको आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपका जो सर्टिफिकेट है आपके सामने इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको आपका जो भी नगर परिषद या नगर पालिका या नगर निगम जो भी है वो आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर प्रमाण पत्र और यहाँ पर आपको ये जो सारा डिटेल है, जैसे आपका पंजीयन क्रमांक, आपका नाम, उसके बाद आप क्या व्यवसाय कर रहे हैं, वो सारी चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद लास्ट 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 में आपका आपको मोबाइल नंबर, तो ये सारा डिटेल आपको यहाँ दिखाई देगा, आपका फ़ोटो दिखाई देगा। तो इस तरह से आप घर बैठे आपका जो स्ट्रीट वेंडर का जो सर्टिफिकेट है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह यदि आप आपका आईडी कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं सर्टिफिकेट की जगह, जैसे देखिए ये प्रमाण पत्र आपने डाउनलोड कर लिया, अब आपको आईडी कार्ड भी चाहिए, तो वापस आपको वहीं पर जाना है, ये इस पेज पर, और इस पेज पर आपको यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिखाई देता है आईडी कार्ड सिग्नेचर स्टेटस, तो यहाँ पर आपको ये जो डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने ये आपका सर्टिफिकेट के बाद आपका जो दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का जो आईडी कार्ड है, Street Vendor का आईडी कार्ड, वो आपके सामने यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इस तरह से आप आपका आईडी कार्ड यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। ये एकदम डिजिटल आईडी कार्ड है जिसमें आपको किसी की भी सर्टिफिकेट में या फिर आईडी कार्ड में सिग्नेचर, किसी भी अधिकारी की सिग्नेचर करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमें उम्मीद है हमारी ये जो बताई हुई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और इसी तरह आप भी अपना सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड डाउनलोड कर लें। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।